आपका स्वागत है हमारे अबंडेंट लाइफ डिवोशनल प्रोग्राम में। और इस समय मेरे संदेश का शीर्षक है, यीशु मसीह क्रिसमस में अद्भुत युक्ति करने वाला। और मैं यहाँ पर पढ़ रहा हूँ यशायाह अध्याय नौ वचन छः से, क्योंकि हमारे लिए एक बालक उत्पन्न हुआ, हमें एक पुत्र दिया गया है, और प्रभुता उसके कांधे पर होगी, और उसका नाम रखा जाएगा अद्भुत युक्ति करने वाला, पराक्रमी परमेश्वर, अनंतकाल का पिता और शांति का राजकुमार। दोस्तों, यीशु मसीह का मानव रूप लेना तो ये तो इस संसार की सबसे आश्चर्यकारी बात है। देखिए, ऐसी घटना मसीह के पहले कभी नहीं हुई और ये ना ही होगी यीशु के मानव रूप में जन्म लेने के बाद। क्रिसमस तो केवल प्रभु यीशु मसीह के बारे में है। स्वयं परमेश्वर हमारे संसार में आते हैं। अब किस तरह के परमेश्वर ने यीशु मसीह में मानव रूप धारण किया, ये जो वचन है ये यीशु मसीह के कम से कम छह शीर्षक बताता है। और दूसरा शीर्षक है और वो है यीशु मसीह अद्भुत युक्ति करने वाले। दोस्तों, जिस समय यीशु मसीह मानव रूप में हमारे संसार में आए, इस्राएली लोगों के पास 400 साल तक परमेश्वर का कोई प्रकाशन नहीं था और इस्राएली लोगों के पास परमेश्वर से कोई सलाह नहीं थी। तो क्या हुआ? क्योंकि इतना समय बीत गया था, परमेश्वर का प्रकाशन और परमेश्वर की सलाह वहां पर नहीं थी इस्राएली लोगों के पास, तो वो बस हर तरह के आज्ञा भंग करने में वो चले गए और वो अपने शरीर की इच्छा के अनुसार जीने लगे और उन्होंने अपने ही मूर्खता के निर्णय लिए। और ऐसा करने के द्वारा वो हर तरह के बंधन में चले गए। और साथ ही क्योंकि परमेश्वर की सलाह वहां पर नहीं थी, तो इस्राएल के जो लोग थे वो तो झूठे ईश्वरों को मानने लग गए, झूठे बलिदान में। पर यीशु मसीह हमारे संसार में मानव रूप में आए। उस समय इस्राएल के लोग तो पूरी तरह अज्ञानता में थे कि जीवन किसके बारे में है। अब यीशु मसीह आते हैं, उस समय उनके पास में आते हैं अद्भुत युक्ति करने वाले के रूप में। और साढ़े तीन साल तक यीशु मसीह ने अद्भुत सलाह दी इस्राएल के लोगों को।
और उस समय के अन्य जातियों को, और अभी भी मेरे दोस्तों, हम सब लोग जो यीशु मसीह में उद्धार पाए हैं, वो हमारे सलाहकार हैं, अद्भुत सलाह देने वाले। दोस्तों, जब यीशु मसीह उस समय अद्भुत सलाह दे रहे थे तो लोग सुनकर चकित हो गए। वचन इस तरह कहता है, जब यीशु मसीह अपनी सलाह दे रहे थे, जब यीशु उस समय के इन लोगों को बुद्धि की बातें बता रहे थे, तो उन्होंने हैरान होकर कहा, क्या इसकी माता का नाम मरियम नहीं? क्या ये बढ़ई यूसुफ का बेटा नहीं? क्या इसके भाई हमारे साथ नहीं है? यानी क्या यीशु के भाई यहाँ पर नहीं रहते? क्या यीशु कोई साधारण व्यक्ति नहीं है? तो इसको ये ज्ञान कहाँ से मिला है? दोस्तों, जानते हैं, प्रचारक इस तरह से कहते हैं क्योंकि वो परमेश्वर है। स्वाभाविक रूप में वो परमेश्वर है, इसलिए वो अद्भुत सलाह देने वाले हैं। लेकिन चलिए यहाँ पर मैं कुछ जोड़ता हूँ। परमेश्वर का वचन कहता है कि यीशु बुद्धि में बढ़ते चले गए। वो तो आपके और मेरे जैसे साधारण मनुष्य थे, हालाँकि परमेश्वर ने स्वयं मानव रूप लिया। एक मनुष्य होने के नाते अपने पूरे जीवन भर यीशु बुद्धि में बढ़ते चले गए। यीशु परमेश्वर की सलाह में बढ़ते चले गए। और ये तो वो बुद्धि है, ये वो सलाह है जो उसने उस समय के लोगों में उंडेल दिया और अभी के लोगों में भी। दोस्तों, इस क्रिसमस का संदेश तो बहुत ही सरल है और वो है, हमारे प्रतिदिन के जीवन में हमारा सलाहकार कौन है? क्या हम खुद के सलाहकार हैं? क्या संसार हमारा सलाहकार है? या शैतान हमारा सलाहकार है? हमारी शरीर की अभिलाषाएँ क्या वो हमारे सलाहकार हैं? दोस्तों, जब हम अपना जीवन अपनी ही सलाह के अनुसार जीते चले जाते हैं तो हम खुद को बस नाश कर देंगे, क्योंकि मूर्खता तो मनुष्य के हृदय में राज करती है। यीशु मसीह की सलाह के बिना हर एक निर्णय जो हम अपने जीवन में लेते हैं वो मूर्खता का निर्णय होगा, और एक मूर्खता का निर्णय जो है वो काफ़ी है कि एक ज़िंदगी को नाश करे, एक परिवार को नाश करे और विवाह को नाश कर दे, कलीसिया को नाश कर दे या मसीह सेवकाई को नाश कर दे। परमेश्वर का वचन बताता है कि क्यों परमेश्वर की सलाह इतनी महत्वपूर्ण क्यों है प्रभु यीशु मसीह में। मैं आपके लिए पढ़ता हूँ नीति वचन अध्याय 15 वचन 22 से। बिना सम्मति की कल्पनाएँ निष्फल हुआ करती है, परंतु बहुत से मंत्रियों की सम्मति से बात ठहरती है। परमेश्वर का वचन कहता है, सलाह के बिना मनुष्य तो अच्छी योजनाओं को नहीं जानेगा। लेकिन अच्छी सलाह हमारे सारे अच्छे उद्देश्यों को जानती है, हमारे सारे भलाई के विचारों को भी। दोस्तों, इस क्रिसमस में हमें क्या करना चाहिए? यीशु मसीह को हमारे हृदय में हमारे सलाहकार के रूप में नियुक्त करें। यीशु मसीह को अपने हृदय का सिंहासन दीजिए परमेश्वर के सलाहकार के रूप में। और हर एक दिन हमें यीशु मसीह की सलाह की अधीनता में आना होगा। वो हमें बताते हैं कि किस तरह से जीना है। वो हमें बताते हैं कि कैसे परमेश्वर की सेवा करें और कैसे सटीकता से निर्णय ले। पवित्र आत्मा के द्वारा यीशु मसीह की आवाज़ हमेशा हमें बताती है कि हम सही मार्ग में चले, हम सत्य में चले, हमें उसे सुनना होगा और फिर उसके पीछे चलना होगा। और फिर क्या होता है, देखिए उस सलाह के द्वारा तो हम जो कुछ भी करना चाहते हैं, हमारे सारे जो लक्ष्य हैं वो वास्तविकता हो जाएँगे। हमारी सारी जो प्रार्थनाएँ हैं, हमें उनका उत्तर मिल जाएगा। तो चलिए इस संदेश में और आगे बढ़ते हैं। मैं आपको बताना चाहता हूँ इस क्रिसमस के समय और हमारे पूरे जीवन भर में कि कैसे यीशु को हमारा सलाहकार बना दे। मैं तीन पॉइंट बताता हूँ। नंबर एक, यीशु मसीह को अपना सलाहकार बना दे ताकि इस पृथ्वी पर बहुतायत के जीवन का अनुभव करें। मैं आपके लिए पढ़ता हूँ यूहन्ना अध्याय दस वचन दस से। यीशु ने कहा कि मैं इसलिए आता हूँ कि वे जीवन पाए और बहुतायत से पाए। देखिए, मसीह प्रचार में बस यही तो बात हुई है। बहुत सा प्रचार तो केवल उस अनंत जीवन पर है जो यीशु मसीह देते हैं। मैं कुछ पल में इस पर बताऊंगा। लेकिन जब यीशु हमारे सलाहकार के रूप में आते हैं कि हमें इस पृथ्वी पर बहुतायत का जीवन दे। अब ये बहुतायत का जीवन क्या है? देखिए, इसके पीछे बहुत ही सुंदर थियोलॉजी है दोस्तों। जानते हैं, इसे समझने के लिए हमें अदन की वाटिका में जाना होगा। उत्पत्ति अध्याय एक वचन बाईस में जब परमेश्वर ने आदम और हव्वा की सृष्टि की, उसने उनसे कहा, फूलो फलो यानी बहुगुणित हो जाओ। ये दो अलग शब्द हैं, फलवंत हो और बहुगुणित हो। बहुगुणित होने का मतलब संतान पैदा करो, पर फलवंत होने का मतलब क्या है? इसमें बहुत ही सुंदर थियोलॉजी है। इसका अर्थ जानते हैं? परमेश्वर ने मनुष्यों को बनाया है इसलिए कि वे फलवंत हो सौ प्रतिशत अपने शारीरिक जीवन में, अपने भावनात्मक जीवन में और अपने आत्मिक जीवन में। बहुतायत के जीवन का अनुभव करना शारीरिक में, भावनात्मक और आत्मिक रूप में। आदम और हव्वा के पतन के पहले वो तो बिल्कुल ऐसे ही थे। शरीर में वो सौ प्रतिशत सिद्ध जीवन जी रहे थे।
कोई पीड़ा नहीं, कोई दर्द नहीं, किसी तरह से कोई थकान भी नहीं थी। सौ प्रतिशत ऐसा शारीरिक बहुतायत का जीवन था। और फिर वो सौ प्रतिशत भावनात्मक जीवन भी जिए। उनका मन तो सौ प्रतिशत आनंद से भर गया, शांति से, परिपूर्णता से, प्रेम से, बुद्धि से। उनके मन में कुछ भी नकारात्मक नहीं था, जैसे कि डर या चिंता या निराशा और ऐसी बातें। यहाँ तक कि भावनात्मक रूप में वो सौ प्रतिशत बहुतायत का जीवन जिए। और फिर हम उनके आत्मिक जीवन की ओर आते हैं, क्योंकि वो तो परमेश्वर के साथ में जुड़े थे और उस वाटिका में उसके साथ अद्भुत संगति रखते। तो आत्मिक रीति से भी वो तो सौ प्रतिशत आत्मिक जीवन जिए। दोस्तों, अब यही तो मनुष्य के जीवन का उद्देश्य है। फिर क्या हुआ? वो गिर गए और सब कुछ उल्टा हो गया। अब यीशु मसीह फिर से क्यों आए हैं? कि उसे फिर से पलटा दे? और जब तक कि हम इस पृथ्वी पर जीते हैं, हमें तो बहुतायत का जीवन दे, शारीरिक में, भावनात्मक रूप में और आत्मिक रूप में, हालांकि चाहे दर्द या फिर समस्या क्यों न हो, कि हम सबसे उत्तम अच्छा जीवन जिए, चाहे जीवन में जितनी भी नकारात्मक बातें हो। तो अगला सवाल ये है कि अभी इस समय क्रिसमस के समय में कि कैसे यीशु हमें ये बहुतायत का जीवन देते हैं, केवल इस क्रिसमस में ही नहीं पर हमारे पूरे जीवन में, कि हमें, हमारे बच्चों को और नाती पोतों को और पूरी पीढ़ी को। जब हम परमेश्वर के वचन पर मनन करते हैं, यूहन्ना अध्याय एक वचन चार में परमेश्वर का वचन कहता है, उसमें जीवन था और वो जीवन मनुष्यों की ज्योति था। तो चलिए अभी शुरू करते हैं। ये बहुतायत का जीवन तो यीशु मसीह में था। जब परमेश्वर का वचन कहता है कि उसमें जीवन था, तो यीशु में किस तरह का जीवन था? क्योंकि वो तो परमेश्वर थे, इसलिए यीशु में परमेश्वर का जीवन था। और परमेश्वर का जीवन तो हमेशा सिद्ध है। परमेश्वर का जीवन तो हमेशा बहुतायत का है। अद्भुत बात है दोस्तों। चलिए मैं आपको ये बता दूं कि यीशु मसीह हमारी पृथ्वी पर आए हम सब के लिए जिन्होंने यीशु में उद्धार पाया है। वो तो स्वर्ग से नीचे उतर आए परमेश्वर के जीवन के साथ, सिद्ध जीवन के साथ, बहुतायत के जीवन के साथ। अब अगला सवाल ये है अगर यीशु मसीह में बहुतायत का जीवन है तो वो बहुतायत का जीवन कैसे देते हैं? मैं आपके लिए एक अद्भुत वचन पढ़ता हूँ, यूहन्ना अध्याय छः वचन तिरसठ से। आत्मा तो जीवन दायक है, शरीर से कुछ लाभ नहीं। जो बातें मैंने तुमसे कही हैं वे आत्मा हैं और जीवन भी हैं। यह अद्भुत बात है ना? यीशु मसीह में बहुतायत का जीवन ये तो यीशु मसीह के वचनों में है। यीशु मसीह का बहुतायत का जीवन ये तो यीशु की आज्ञाओं में बसा है। इसके बारे में बिल्कुल गलती न करें। और यीशु के वचन और यीशु की आज्ञाएँ तो आत्मा हैं, मतलब वो तो सौ प्रतिशत अभिषिक्त हैं पवित्र आत्मा की सामर्थ के द्वारा, क्योंकि वो पवित्र आत्मा की सामर्थ के द्वारा अभिषेक पाए हैं। यीशु का हर एक वचन और यीशु की हर एक आज्ञा जब हम अपने मसीह जीवन में उसका अनुकरण करते हैं तो ये अपने आप हमें बहुतायत का जीवन देता है। मैं चाहता हूँ कि आप इसे अच्छे से देखें, खास करके चार सुसमाचारों को और फिर पूरा नया नियम और फिर पुराना नियम भी। परमेश्वर की आज्ञाओं को देखिए यीशु मसीह के द्वारा, खास करके चार सुसमाचारों में। वहां पर बहुत सी आज्ञाएँ हैं। दोस्तों, हर एक आज्ञा तो बहुतायत के जीवन का मानो बंडल है। जब हम हर एक आज्ञा को मानते हैं तो हम बस अनुभव करते जाएँगे अच्छे जीवन का, शांति के जीवन का, इस पृथ्वी पर आनंद का जीवन भी। चलिए उदाहरण देता हूं। धन्य हैं वे जो दयावंत हैं, क्योंकि उन पर दया की जाएगी। ये बहुतायत के जीवन का बंडल है। जब हम लोगों पर दया दिखाते हैं और हर संभव तरीके से उनकी मदद करते हैं तो ये क्या खोलता है? ये दया खोलता है। केवल परमेश्वर की दया ही नहीं, पर हमारे आसपास के लोगों की दया को भी हम पर खोलता है और उन पर भी जिन पर हमने दया की है। तो हमें क्या मिलता है? अच्छा जीवन, बहुतायत का जीवन। हम आशीषों को पाएँगे। और इसी तरह से यीशु की हर एक आज्ञाओं को देखिए और नोट्स लिखिए, जाँच कीजिए किस तरह का अच्छा जीवन, बहुतायत का जीवन, सुंदर जीवन, शांति का जीवन। उनमें से हर एक आज्ञाएँ हमारे जीवन में इन्हें खोलेंगी। देखिए, केवल दो तरह की आज्ञाएँ हैं। एक, आज्ञाएँ जो हमें बताती कि पाप न करें। जिस पल हम पाप नहीं करेंगे तो अच्छा जीवन पाएँगे। नंबर दो, ऐसी आज्ञाएँ जो हमें कुछ करने के लिए कहती हैं। जिस पल हम उसे मानते हैं और वैसा करते हैं, उन आज्ञाओं को पूरी करते हैं, तो आप और मैं सुंदर जीवन पाएँगे।
अब देखिए, ये एक तरह से हमारे हृदय को बदल देना है। और ये जो बदलाव है कैसे होता है मेरे दोस्तों? ये होता है क्रूस की सामर्थ के द्वारा और पवित्र आत्मा की सामर्थ के द्वारा। इस वचन को गौर से सुनिए, इब्रानियों अध्याय 9 वचन 14। तो मसीह का लहू जिसने अपने आप को सनातन आत्मा के द्वारा परमेश्वर के सामने निर्दोष चढ़ाया, तुम्हारे विवेक को मरे हुए कामों से क्यों शुद्ध न करेगा, ताकि तुम जीवित परमेश्वर की सेवा करो। कितना अद्भुत वचन है। यीशु मसीह का लहू और क्रूस की सामर्थ, पवित्र आत्मा की सामर्थ के द्वारा। और ये हमारे हृदय को प्रतिदिन बदलते चले जाए यीशु मसीह की आज्ञाओं के लिए, कि हम उन आज्ञाओं को मानते जाएँ जो हमें रोकते हैं कि पाप न करें, कि हम उन आज्ञाओं को मानें जो हमें कुछ करने के लिए कहती हैं, लोगों के लिए और परमेश्वर के लिए। और जितना ज़्यादा क्रूस की सामर्थ के द्वारा हम बदलते चले जाते हैं और पवित्र आत्मा की सामर्थ के द्वारा, तो हमारा जीवन बदल जाएगा यीशु मसीह की आज्ञाओं में, और वो आज्ञाएँ हमें इस पृथ्वी पर बहुत ही सुंदर जीवन देंगी। हमेशा ये बात याद रखिए दोस्तों, जब हम प्रार्थना करते हैं और पवित्र आत्मा से मांगते हैं कि हमारे हृदय को बदल दे, यीशु की आज्ञाओं के अनुसार बनाए, तो हमेशा हमें इसे पश्चाताप में करना होगा। पवित्र आत्मा किसी व्यक्ति को तब तक नहीं बदल सकता। पवित्र आत्मा यानी केवल उसी व्यक्ति में काम करेगा जो व्यक्ति पश्चाताप करता है, उससे यानी जो सही काम उसने नहीं किया है और उससे भी जो उसने गलत किया है। तो आइए इस समय क्रिसमस में हम यही करें कि थोड़ा और बदल जाएँ। और मैं आपको शाश्वती देता हूँ कि आप और मैं बहुत ही सुंदर बहुतायत का जीवन जिएँगे, चाहे हमारे रोजमर्रा में कितनी भी समस्याओं का सामना कर रहे हो। तो चलिए संदेश में आगे बढ़ते हैं दोस्तों। मैं आपको तीन पॉइंट देना चाहता था, क्योंकि समय कम है इसलिए मैं आपको एक और पॉइंट अभी बताऊँगा कि यीशु हमारे जीवन में किस तरह के सलाहकार हैं, ये बताऊँगा। नंबर दो, यीशु मसीह तो दुखों के समय विजय के बारे में सलाह देने वाले हैं। मैं आपके लिए पढ़ता हूँ यूहन्ना अध्याय 16 वचन 33 को। मैंने ये बातें तुमसे इसलिए कही कि तुम्हें मुझ में शांति मिले। संसार में तुम्हें क्लेश होता है, परंतु ढाढ़स बांधो, मैंने संसार को जीत लिया है। देखिए हम इस मसीह जीवन में कितने आशीषित हैं।
शायद संसार नहीं जानता है कि दुखों से कैसे व्यवहार करें, कि कैसे दर्द और दुखों में से कुछ सकारात्मक कैसे लेकर आएं, और इसलिए बहुत से लोग बुरी युक्तियों में फंस जाते हैं, नकारात्मक व्यवहार करते और वो दुखों से निपट नहीं पाते हैं, तो कुछ लोग अपनी ज़िंदगी खत्म कर देते हैं। लेकिन हम कितने आशीषित हैं। देखिए, यीशु हमारे संसार में आए कि दुखों के समय हमारे सलाहकार होकर बताए कि कैसे जयवंत हों। और यीशु ने स्वयं अपने पूरे जीवन में इस बात को प्रकट किया है। इस पृथ्वी पर का उसका पूरा जीवन यीशु ने बहुत से दुखों का सामना किया और बहुत से विरोधों का भी। लोगों से बहुत सी नकारात्मक बातें सुनी, तो क्या वो उनकी अधीनता में हो गए? क्या वो उनमें ऐसे ही नाश हो गए? नहीं। परमेश्वर का वचन कहता है कि यीशु ने दुखों को उठाकर सिद्धता सीखी। इब्रानियों अध्याय दो वचन दस। क्योंकि जिसके लिए सब कुछ है और जिसके द्वारा सब कुछ है, उसे यही अच्छा लगा कि जब वो बहुत से पुत्रों को महिमा में पहुंचाए तो उनके उद्धार के कर्ता को दुख उठाने के द्वारा सिद्ध करें। यीशु मसीह ने स्वयं बहुत ही अद्भुत ज्ञान प्राप्त किया कि कैसे दुखों का उपयोग करे कि वो उभरते चले जाएं और कैसे विजयी हो जाएं। इसलिए यूहन्ना में सोलह तैंतीस में यीशु ने कहा अपने चेलों से, इस संसार में तुम्हें क्लेश होता है, परंतु ढाढ़स बांधो, मैंने संसार को जीत लिया है। दोस्तों, मसीह जीवन में हमारे पास यीशु से अगणित आशीषें होती हैं, लेकिन हम सब किसी न किसी समस्याओं का सामना करते रहते हैं। दुख, दर्द या फिर पीड़ा को, प्रियजन को खो देना और ऐसी सारी बातें। जानते हैं, हमें अपने दुखों का उपयोग करना है कि हम सिद्ध हो जाएं। मैं आपको अंत में तीन संदर्भ बताना चाहता हूं कि कैसे यीशु ने उन दुखों का उपयोग किया कि उसने तीन सुंदर स्वभाव गुण प्राप्त किए और उन्हीं तीन स्वभाव गुणों के द्वारा यीशु ने दुखों के ऊपर में अद्भुत विजय प्राप्त की है। जब हम उन तीन स्वभाव गुणों को पाते हैं, हम भी निश्चय इस योग्य होंगे कि हर एक दुखों पर विजयी हो जाएं। और यही तो वो अद्भुत सलाह है जो यीशु मसीह हमें देते हैं कि हम दुखों में जयवंत हो जाएं और विजयी हो। नंबर एक, यीशु ने दुख उठाकर आज्ञाकारिता सीखी। इब्रानियों अध्याय पाँच वचन आठ। पुत्र होने पर भी उसने दुख उठा उठाकर आज्ञा माननी सीखी। इसमें महान सच्चाई है।
यीशु तो दुख उठाने में आज्ञाकारी रहे, क्योंकि वो दुखों में आज्ञाकारी थे, इसलिए वो दुखों पर विजयी हो गए। हम मसीह जीवन में बिल्कुल ऐसा ही करते हैं। जब समस्याएँ आती हैं तो हमें बस इतना ही करना है कि यहोवा परमेश्वर की अधीनता में आए और आज्ञाकारी रहें और उससे दूर न जाएँ और विश्वास में कमज़ोर न हो। हम आज्ञाकारिता में क्या करते हैं? हम यीशु के साथ रहते हैं। जब हम यीशु के साथ रहते हैं तो वो निश्चय ही हमें देंगे दुखों के ऊपर विजय और वो अपने स्रोत हमें प्रदान करेंगे। नंबर दो, यीशु ने दुखों में अपने स्वर्गीय पिता पर भरोसा रखना सीखा। मत्ती अध्याय 26 वचन उनचालीस। फिर वो थोड़ा और आगे बढ़कर मुँह के बल गिरा और ये प्रार्थना की, हे मेरे पिता, यदि हो सके तो ये कटोरा मुझसे टल जाए, तो भी जैसा मैं चाहता हूँ वैसा नहीं, परंतु जैसे तू चाहता है वैसे ही हो। वो क्रूस तो यीशु के सामने था। अपनी मानवता में उसने पर्याप्त महसूस नहीं किया कि क्रूस पर अपना जीवन दे मनुष्य जाति के प्रायश्चित के लिए। लेकिन यीशु ने क्या किया? उसने अपने स्वर्गीय पिता पर भरोसा किया। मैं जो चाहता हूँ वो नहीं, पर आप पर भरोसा है और अपने आप को आपकी इच्छा में समर्पित करता हूँ। जिस पल उसने भरोसा किया तो परमेश्वर का वचन कहता है, स्वर्गदूत ने आकर उसकी सेवा की कि उसे सामर्थ्य दे कि क्रूस पर मर सके। दोस्तों, बहुत अद्भुत सलाह है। दुख और पीड़ा में सबसे अच्छा है कि परमेश्वर पर भरोसा रखें। इसलिए वचन कहता है, शांत रहे और जान ले कि मैं परमेश्वर हूँ। हम नहीं समझते कि क्यों परमेश्वर ऐसे दुखों को आने देते हैं, लेकिन किसी भले उद्देश्य के लिए उसे अनुमति देते हैं। और हमें बस यही करना है कि उस पर भरोसा रखें और उससे बल मांगे और उससे उसका अनुग्रह मांगे। और ये तो उसी भरोसे में है। यीशु अपना अनुग्रह प्रदान करते हैं और उसी अनुग्रह में हम तो दुखों पर विजय पाएँगे और यही तो अद्भुत सलाह है। तीसरी बात, यीशु ने अपने दुखों के द्वारा दया सीख ली। इब्रानियों अध्याय दो वचन अठारह। क्योंकि जब उसने परीक्षा की दशा में दुख उठाया तो वो उनकी भी सहायता कर सकता है जिनकी परीक्षा होती है। अपने दुखों में यीशु ने सीखा।
कि जो दुख उठा रहे हैं उन पर वो किस तरह से दया करें, यानी हम सब पर, मसीह जीवन में। और ये तो उसकी दया है जो हम पाते हैं। जब हम प्रार्थना में समय बिताते हैं, हम वचन पढ़ते हैं और सुंदर आराधना की सभा में होते हैं और लोग हमारे लिए प्रार्थना करते हैं और वो दया तो खोली जाती है तसल्ली के रूप में, हमें हौसला देने के द्वारा, हमें प्रोत्साहित करने के रूप में। और यीशु मसीह की वो जो दया है वो हमें देगी, दुखों के ऊपर बड़ी विजय देगी। और यही तो यीशु मसीह की ओर से बहुत ही अद्भुत सलाह है। दोस्तों, मैं भरोसा करता हूं कि ये संदेश आपको आशीषित कर रहा है। अब प्रार्थना करते हैं। अनमोल परमेश्वर, स्वर्गीय पिता, यीशु मसीह हमारे प्रभु और उद्धारक, पवित्र आत्मा हमें तसल्ली देने वाले, हम आपकी उपस्थिति में स्तुति और धन्यवाद लेकर आते हैं। यीशु, कि आप हमारे संसार में अद्भुत मानव रूप में आए, महान सलाहकार के रूप में, सलाह के परमेश्वर के रूप में। प्रभु यीशु मसीह, हम आपको अपने हृदय में बुलाते हैं प्रभु। प्रभु यीशु मसीह, इस क्रिसमस के समय हम आपको समर्पण कर देते हैं। आप हमारे सलाहकार होइए, आप हमारे हृदय पर राज्य कीजिए। और यीशु, हम प्रार्थना करते हैं कि आप हमारे हृदय पर इस तरीके से राज्य कीजिए कि आप हमारी मदद कीजिए क्रूस की अपनी सामर्थ के द्वारा और पवित्र आत्मा की सामर्थ के द्वारा कि आपकी आज्ञाओं को पूरा करें। और जैसे प्रभु हम आपकी आज्ञाओं में बढ़ते चले जाते हैं और जैसे हमारा हृदय बढ़ते जाता है प्रभु कि हम पाप न करें, जैसे हमारा हृदय बढ़ता है मेरे प्रभु कि हम वही करें जो आप कहते हैं, और जितना ज़्यादा हमारा हृदय बढ़ते जाता है आपकी आज्ञाओं के अच्छे गुणों में, यीशु हमें बहुतायत का जीवन दीजिए। और वो सब जो पश्चाताप में आपको समर्पण करते हैं और पवित्र आत्मा से कहते हैं कि वो उन्हें बदल दे, उनके हृदय को बदल दीजिए। इस क्रिसमस में आप हम सब के हृदय को बदल दीजिए। आपकी आज्ञाओं के अनुसार हम सबसे उत्तम जीवन जिएं। साथ ही यीशु हमारे हृदय को बदल दीजिए कि हम दुखों के ऊपर विजय प्राप्त करें। और साथ ही प्रभु यीशु मसीह, हम आपकी ओर से आपकी सलाह मांगते हैं कि कैसे हम इन दुखों से निपट सकते हैं और कैसे हम इन दुखों के ऊपर विजयी हो सकते हैं।
हमें अपनी सलाह दीजिए प्रभु कि हम कैसे सिद्ध बन सकते हैं इन सभी दुखों में। और हम प्रार्थना करते हैं इन सब तीन अद्भुत ऐसे स्वभाव गुणों के लिए जो आपने दुखों के द्वारा सीखी हैं, आज्ञाकारिता, भरोसा और दया करना। यीशु, हमारी मदद कीजिए कि हम आपके आज्ञाकारी रहें, आप पर भरोसा रखें और आपकी दया को प्राप्त करें। और इसके द्वारा, इस अद्भुत सलाह के द्वारा हम प्राप्त करें और हमारे दुखों का उपयोग कीजिए कि इनके द्वारा हम खुद को उभारें, कि हम अपने विश्वास में और अपने आत्मिक जीवन में बढ़ते जाएँ और जीवन में आगे बढ़ें। इस समय जिन्होंने आपका वचन सुना है उन्हें आशीष दीजिए। मैं इन्हें आपके बहुमूल्य हाथों में सौंपता हूँ और हमारे उद्धारकर्ता और प्रभु यीशु के नाम में माँगता हूँ, आमीन। प्यारे दोस्तों, मुझे भरोसा है जो संदेश आपको बताया गया ये आपके लिए आशीष है। मैं चाहता हूँ इस टेलीविजन सेवकाई में आप मेरे साथ पार्टनर बनिए। वर्तमान में उद्धार न पाए लोगों को मैं सुसमाचार बताता हूँ और उद्धार पाए लोगों को वचन सुनाता हूँ चार अलग-अलग भाषाओं में, तेलुगु, मलयालम, हिंदी और इंग्लिश में। इसमें बहुत बड़ा खर्च जुड़ा है। मुझे आपकी मदद चाहिए। अगर आप इस सेवकाई में पार्टनर बनना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए हुए इस क्यूआर कोड को नोट कीजिए, इसकी फ़ोटो लीजिए और योगदान भेजिए कि इस सेवकाई की सहायता के लिए आप अपनी भेंट भेजिए। और साथ ही अगर आपको मनी ऑर्डर या ऑनलाइन के द्वारा भेजना है तो स्क्रीन पर दी हुई इस जानकारी को नोट कीजिए और मैं विनती करता हूँ इस सेवकाई को सहयोग देने के द्वारा आप हमें प्रत्युत्तर दीजिए। अगर पवित्र आत्मा आपकी अगुवाई करे कि एक प्रोग्राम में स्पॉन्सर बने तो इन नंबरों को नोट कीजिए, इन पर फ़ोन कीजिए और मेरा ऑफिस आपको बताएगा कैसे एक प्रोग्राम में स्पॉन्सर बन सकते हैं और एक प्रोग्राम को स्पॉन्सर करके आप ऐसा कर सकते हैं और आप सच में लाखों लोगों को आशीष देते चले जाएँगे यीशु मसीह के सुसमाचार के द्वारा और परमेश्वर के सामर्थी वचन के द्वारा जो मैं इन टेलीविज़न प्रोग्राम्स में देते जा रहा हूँ। यीशु आपको बहुतायत से आशीष दे। तो आइए बेनेडिक्शन के लिए सिर झुकाते हैं। अब हमारे प्रभु यीशु मसीह का अनुग्रह, पिता परमेश्वर का प्रेम और पवित्र आत्मा की संगति इन सब के साथ में बनी रहे जिन्होंने इस समय संदेश सुना है और यीशु मसीह की सारे संसार की सेवकाई में भी अब और युगानुयुग तक होती रहे। आमीन।